श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, ज्येष्ठ का पवित्र महीना चल रहा है और रविवार के दिन षष्ठी तिथि है और अश्लेषा नक्षत्र में आपको ये एक उपाय, बहुत ही दुर्लभ उपाय है, ये आपको करना है। यदि आपके जीवन में मान सम्मान की कमी है, धन ऐश्वर्य की कमी है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। देखिए, Aakde की जड़ में आपको विशेष चीज़ डालनी है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास कर रहा हूँ। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, भगवान शिव को Aakde का फूल बहुत प्रिय है और रविवार के दिन Aakde की जड़ में आपको विशेष चीज़ डालनी है ताकि आपके जीवन से दुर्भाग्य दूर हो। देखिए, आपको क्या करना है, एक तांबे के पात्र के अंदर जल भरना है। यदि आपके यहाँ पर लाल चंदन है तो उस जल के पात्र के अंदर लाल चंदन डालें। यदि आपके पास लाल चंदन नहीं है तो फिर आपको गुड़ डालना है। गुड़ कैसे डालेंगे? बिल्कुल चूर ले गुड़ को और उसके बाद जल के अंदर डाल दें। यानी कि ये जो जल है ये गुड़ मिश्रित जल हो गया। रविवार के दिन गुड़ मिश्रित जल आपको Aakde की जड़ में ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए 11 बार जाप करते हुए आपको डालना है। लेकिन ध्यान रखें, पूरा आपको नहीं डालना है, ठीक है। आपको आधा जल Aakde के पेड़ में डालना है और आधा जो जल है वो ले करके आप शिव मंदिर में आ जाएं और भगवान शिव के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। ध्यान रखें, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए गुड़ मिश्रित जल भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है। तो इस प्रकार से ये क्रिया करनी है। Aakde के पेड़ के वहां पर गणेश जी से जीवन में आ रहे विघ्नों को दूर करने की प्रार्थना करनी है और भगवान शिव के शिवलिंग के सामने आपको मान सम्मान ऐश्वर्य की प्राप्ति हो ऐसी आपको प्रार्थना करनी है। तो बड़ा ही शुभ दिन है, आपको ये उपाय जरूर करना चाहिए। ध्यान रखें, सूर्यास्त के पहले पहले ये उपाय कर लें। अगर सूर्यास्त के पहले उपाय नहीं कर पाते हैं तो केवल Aakde की जड़ में आपको थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा डाल करके आना है और वहां पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना है। वैसे ही आपको शिवलिंग के वहां पर गुड़ मिश्रित जल है वो आपको अर्पित करना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए। तो बड़ा ही आसान सा उपाय है जीवन से दुर्भाग्य को दूर करने के लिए, सौभाग्य की प्राप्ति करने के लिए, मान सम्मान प्राप्त करने के लिए ये उपाय आपको आज के दिन जरूर करना चाहिए। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।